Hey everyone, welcome to BIOLOGYATEASE. बच्चों, हिंदी में एक बहुत खूबसूरत कहावत है, डूबते को तिनके का सहारा। यानी कि जब मुश्किल समय आता है तो थोड़ी सी करी हुई मदद भी बहुत बड़ी मदद साबित होती है। आपके NEET2024 एग्जाम के लिए महज 3 महीने आपके पास बचे हुए हैं और एट प्रेजेंट अगर आप लोग लेस देन 30% प्रिपरेशन लेवल पर हैं तो आप लोगों को आज के वीडियो में जो high scoring easy chapters physics chemistry biology के लिए मैं बताने वाली हूँ वो आप सभी के लिए डूबते के लिए तिनके का सहारा प्रूफ होने वाले हैं। बच्चों देखो, एक बहुत प्रैक्टिकल बात आप लोगों के सामने रखूंगी जो कि हो सकता है बहुत लोगों को कड़वी भी लगे, लेकिन कई बार कहते हैं ना सच कड़वा होता है। इस सच को एक्सेप्ट कर लो, तभी जाकर आप लोग अगले 3 महीने में 100% एफर्ट्स पुट करते हुए प्रिपरेशन कर पाओगे। देख मेरे बच्चे, आज से लेकर फिफ्थ मई तक आप प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल BIOLOGYATEASE पर मत एक्सपेक्ट करिएगा कि मैं अब आप लोगों के लिए ऐसी वीडियो अपलोड करूं कि कैसे अगले 2 महीने में 680 प्लस स्कोर करे। मेरे अकॉर्डिंग ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। हो सकता है काफ़ी बच्चों को ये बात गलत लग सकती है, लेकिन यही सच्चाई है। समझदारी इस चीज़ में रहेगी कि आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी के लिए गवर्नमेंट एमबीबीएस सीट पाने के लिए जो मिनिमम सेफेस्ट स्कोर है आप उसको टारगेट करें और उसको ध्यान में रखते हुए प्रिपरेशन करें। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, मिनिमम 620 टू 630 आप मार्क्स टारगेट करिए कि इतने स्कोर करने लायक मुझे प्रिपरेशन करनी है। अगर आप लोग S C S T category से हैं मिनिमम 550 टारगेट करिए। अगर आप लोग ओबीसी कैटेगरी से हैं मिनिमम 590 प्लस टारगेट करिए और इस तरीके से आप लोग NEET2024 की प्रिपरेशन करिए। प्लीज़ इस बहकावे में मत आना और कोई भी ऐसी स्ट्रैटेजी वीडियो मेरे हिसाब से ना ही देखना जहां पर यह बताया गया हो कि आखिर के 2 महीने में पढ़कर भी 680 प्लस मार्क्स आ सकते हैं। आप लोग उतने मार्क्स अचीव करने पर फोकस करिए जो कि आपको खुद से भी लगे कि प्रैक्टिकल है, पॉसिबल भी है मेरे लिए, ठीक है ना। अच्छा, हम शुरुआत करते हैं BIOLOGY के easy and high scoring chapters से। मैंने आप लोगों के सामने 10 चैप्टर्स की लिस्ट रखी है बच्चों। सबसे पहले द लिविंग वर्ल्ड, मान सकती हूँ ये हाई स्कोरिंग चैप्टर तो नहीं है लेकिन एकदम लल्लू सा चैप्टर है। चाहे आप अपने आप को बिलो एवरेज स्टूडेंट भी कंसिडर करते हो ना, तो भी तुम लोग इस चैप्टर को मैक्सिमम 1.5 घंटे में कंप्लीट कर जाओगे। एक क्वेश्चन तो यहाँ से हमेशा बनकर आता ही आता है। सुनने में ऐसा लगता है कि एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन ही तो है यार, एक क्वेश्चन है लेकिन 4 नंबर है। कई बार इस 4 नंबर से बच्चों की एमबीबीएस की सीट रह जाती है और उन्हें सिर्फ बीडीएस मिल जाता है, बीडीएस की सीट रह जाती है उन्हें बीएमएस मिल जाता है। तो ये 4 नंबर भी आपके लिए बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। द लिविंग वर्ल्ड आप लोगों का 1 से 1.5 घंटे में कंप्लीट हो जाएगा। वही चीज़ जाती है रिप्रोडक्टिव हेल्थ चैप्टर में, मैक्सिमम 3 घंटे आप लोगों के लगेंगे। आप चाहे तो ये दोनों चैप्टर्स एक साथ कवर कर सकते हैं, एक ही दिन में दोनों चैप्टर्स निपट जाएंगे। फिर आता है cell the unit of life, plant growth and development. बच्चों को खौफनाक लगता है लेकिन ये खौफनाक नहीं है मेरी जान। मेरे यूट्यूब चैनल पर BIOLOGY शॉर्ट देसी ट्रिक वाली एक प्लेलिस्ट है जहां पर मैंने आप लोगों को प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी फाइटो हार्मोन्स हैं सभी के functions with in 15 minutes learn करवाए हुए हैं। तो 15 मिनट में तुम्हारा ये चैप्टर मेरी उस वीडियो को देखकर कंप्लीट हो जाएगा। ह्यूमन फिजियोलॉजी यूनिट वैसे तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मुझे लगता है सबसे ज़्यादा ईजी यूनिट भी है, लेकिन काफ़ी बच्चों को वहाँ पर neural control and coordination, chemical coordination, integration, excretion वाला चैप्टर डिफिकल्ट लगता है। तो पूरी यूनिट अगर तुम ना भी टारगेट करो तो कम से कम body fluids and circulation chapter तो आप लोग कर लेंगे। इन सभी चैप्टर्स में से human reproduction, reproductive health, microbes, human health and disease, इन चारों चैप्टर्स के क्विक रिवीजन शॉर्ट्स वीडियोस मेरे यूट्यूब चैनल की BIOLOGY सुपर शॉर्ट सीरीज इस वाली प्लेलिस्ट में अपलोडेड है। तो आप लोगों को क्विक रिवीजन करना है शॉर्ट्स की फॉर्म में, तो इन चैप्टर्स का क्विक रिवीजन आप लोग मेरे सुपर शॉर्ट सीरीज वाली वीडियो से भी चेक कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, बच्चों अब आप लोगों के पास इतना टाइम नहीं है कि हर चैप्टर से रिलेटेड आप लोग नोट्स बनाएं। तो अगर आप लोग नोट्स बनाने की सोच भी रहे हैं तो सिर्फ उन पर्टिकुलर टॉपिक्स के ही नोट्स बनाएं जो कि आपको बहुत ज्यादा डिफिकल्ट लग रहे हैं। अच्छा, पूरी NEET BIOLOGY का fast learning plus quick revision करने के लिए आप लोग दिशा पब्लिकेशंस की एनसीईआरटी Tablet Biology बुक भी यूज कर सकते हैं बच्चों। ये एक छोटा पैकेट बड़ा धमाका है। सबसे पहले तो एनटीएआरएमसी लेटेस्ट सिलेबस बेस्ड ये बुक है। इस बुक में आप लोगों को पूरी की पूरी NEET BIOLOGY के हर एक चैप्टर के हर एक टॉपिक को वन लाइनर फॉर्मेट में प्रेजेंट किया हुआ है। अच्छा, आप लोगों के एनसीईआरटी की कौन-कौन सी लाइन से NEET में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूछे गए थे, उन पर्टिकुलर लाइंस को अलग से हाईलाइट भी किया हुआ है। एनसीईआरटी में दिया हुआ हर एक डायग्राम, हर एक फ्लो चार्ट, हर एक टेबल भी इस बुक में मेंशन करी हुई है। ना सिर्फ आप लोगों को क्विक रिविजन नोट्स प्रोवाइड कराए हुए हैं, बल्कि डिफिकल्ट टॉपिक्स को याद करने के लिए टिप्स एंड ट्रिक्स और निमोनिक्स भी प्रोवाइड कराए हुए हैं बच्चों। इसके अलावा आप लोगों को BIOLOGY में जितने भी इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट और उनकी डिस्कवरीज थी, कौन से इंपॉर्टेंट डेट और ईयर में क्या इन्वेंशन हुआ था, सारे एब्रीविएशंस, डिफरेंट सेल्स और उनके क्या साइजेस हैं, डिफरेंट यूनिट्स और उनकी मेजरमेंट, ये सारा डेटा भी प्रोवाइड कराया हुआ है। BIOLOGY के अलावा इसी तरीके से ऑथेंटिक टिप्स एंड ट्रिक्स नाम से फिजिक्स एंड केमिस्ट्री की बुक्स भी अवेलेबल हैं, आप चाहे तो उन्हें भी परचेज कर सकते हैं। और इन तीनों सब्जेक्ट्स का कॉम्बो भी Amazon Flipkart पर अवेलेबल है। तो मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कॉम्बो का लिंक भी प्रोवाइड करा रही हूँ और सेपरेट BIOLOGY एनसीईआरटी टैबलेट बुक का भी लिंक प्रोवाइड करा रही हूँ, जिसके जरिए आप लोग NEET2024 प्रिपरेशन के लिए quick revision plus fast learning कर सकते हैं। तो BIOLOGY के 10 high scoring plus easy chapters की लिस्ट ये रही। नेक्स्ट हम बात करते हैं बच्चों केमिस्ट्री के चैप्टर्स की। मैंने 8 चैप्टर्स की लिस्ट बनाई है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। BIOLOGY और केमिस्ट्री के बाद अब आता है वो सब्जेक्ट जिनसे आपको सबसे ज़्यादा डर लगता है, लेकिन इस डरावने सब्जेक्ट में भी कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा ईजी हैं, विद इन एक डेढ़ महीना कवर हो सकते हैं। ये है उन 10 चैप्टर्स के लिस्ट बच्चों। कोशिश करिए कि अगले एक से डेढ़ महीने के अंदर आप लोग जल्द से जल्द इन 10 चैप्टर्स को भी कवर कर ले। तो 10 chapters of physics, 8 chapters of chemistry and 10 chapters again from biology, ये आपको नेक्स्ट डेढ़ महीने के अंदर अंदर कवर करने हैं और ना सिर्फ पढ़ने हैं बल्कि इनका एक बार का रिवीजन भी करना है, तभी जाकर आप लोग अपने टारगेटेड स्कोर के काफी करीब आ जाएंगे। अब इन चैप्टर्स को कवर करते हुए एक चीज का ध्यान रखिएगा। सबसे पहले एक डेडलाइन सेट कर दीजिएगा। जैसे कि मैं BIOLOGY की अगर बात करूं तो BIOLOGY के 10 चैप्टर करने के लिए मुझे नहीं लगता आप लोगों को एक महीने से ज्यादा टाइम लगने वाला है। मैं इस वीडियो को 25 जनवरी को अपलोड कर रही हूं।
अगर आप लोग फर्स्ट मार्च तक भी इन सारे चैप्टर्स को कवर कर देते हैं तो आपका सिलेबस बहुत अच्छे से, बहुत आराम से कवर हो जाएगा बच्चों। ये लिविंग वर्ल्ड और रिप्रोडक्टिव हेल्थ, ये दोनों चैप्टर्स तो तुम एक दिन में कवर कर जाओगे। Cell the unit of life मुश्किल से एक दिन तुम्हारा लेगा। प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, जैसे कि मैंने बताया, पूरी वीडियो पंद्रह मिनट की मैंने अपलोड करी हुई है, ज्यादा से ज्यादा एक घंटे में तुम्हारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। Body fluids and circulation again एक दिन तुम्हारा लेगा। ह्यूमन रिप्रोडक्शन एक दिन लेगा। माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर एक दिन लेगा। एक एक दिन लगेंगे बच्चों। दस चैप्टर है, दस दिन में कवर हो जाने चाहिए। अगर स्पीड स्लो भी है, बीस से पच्चीस दिन ही मैक्सिमम तुम्हें लगेंगे इन सभी चैप्टर्स को कवर करने के लिए। उसी तरीके से आप लोगों को ये पूरे चैप्टर्स, कितने चैप्टर्स है पूरे? ट्वेंटी एट चैप्टर्स हैं। Ten chapters of biology, ten of physics and eight of chemistry. ये ट्वेंटी एट चैप्टर्स करने के लिए आप लोगों को मैक्सिमम कितने दिन लगने वाले हैं उसकी डेडलाइन सेट कर दीजिएगा। मेरे हिसाब से ये डेडलाइन रखिएगा वन मंथ की। वन मंथ में ये सभी चैप्टर्स आपके कवर हो जाएंगे। जैसे ही एक चैप्टर कंप्लीट होगा उससे रिलेटेड मिनिमम टू हंड्रेड क्वेश्चंस करेंगे, प्लस NEET के प्रीवियस टेन ईयर क्वेश्चंस भी करेंगे। BIOLOGY के हर एक चैप्टर के क्वेश्चंस करने के लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल BIOLOGYATEASE से चैप्टर वाइज एमसीक्यूज की पीडीएफ डाउनलोड करते हुए क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हैं बच्चों। और लास्ट चीज, इस एक महीने में आप लोगों को सिर्फ ये चैप्टर्स पढ़ने नहीं हैं, बल्कि इन चैप्टर्स का एक बार का रिविजन भी करना है। तो इस तरीके से अपने डेली के टारगेट सेट करना। रात को सोने से पहले दिन भर में जो कुछ भी पढ़ा था उसको रिवाइज करके सोना, ताकि आप लोगों का उस दिन भर में जो कुछ भी पढ़ा है ना सिर्फ उसकी लर्निंग हो, बल्कि उसका रिविजन करने के साथ आप लोग वो पर्टिकुलर दिन खत्म कर रहे हो। देखो अभी भी चांसेस हैं कि आप लोगों को गवर्नमेंट एमबीबीएस सीट मिल सकती है। जो प्रैक्टिकल बात है, जो रियलिटी है, उसको फेस करते हुए प्रिपरेशन करो। सेवन हंड्रेड प्लस टारगेट मत करो, वो स्कोर टारगेट करो जो कि तुम्हें तुम्हारे लिए अचीवेबल लग रहा है और उस पर मेहनत करो। मेरे नए यूट्यूब चैनल BIOLOGYATEASESHORTS से भी कनेक्टेड रहिएगा, जिसके कम्युनिटी पोस्ट सेक्शन में मैं आप लोगों को NEET BIOLOGY के टॉपिक वाइज क्विक रिवीजन करने के लिए कलरफुल पोस्टर्स प्रोवाइड करा रही हूँ और NEET BIOLOGY का चैप्टर वाइज एमसीक्यूज प्रैक्टिस करवा रही हूँ कम्युनिटी पोस्ट पोल की फॉर्म में। इसके अलावा BIOLOGY के chapter wise, unit wise, full syllabus mock test के लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़े रहिएगा। Thank you so much for watching this video and if you like it, make sure you hit the like button and subscribe to my channel for the upcoming videos. Thank you.